उत्रकंड में स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाने और चिकित्सकों की कमी को दूर करने के लिए चिकित्सा शिक्षा विभाग लगतार सकरात्मक पहल कर रहा है और इसी पहल को लेकर चिकित्सा शिक्षा निदेश अकाशुतोष सयाना ने कहा कि प्रदेश के सभी चारों राजक्वे मेडिकल कॉलिज से पास आउट चिकित्सकों को प्रदेश के विभिन शेत्रों में तैनाती दी जा रही है आपको बता दे कि प्रदेश में इस समय चापधाम यात्रा शुरू होने वाली है और ऐसे में काफी संख्या में यात्रा मार्गों में डॉक्टरों की जरूरत है यात्रा मार्गों पर इन डॉक्टरों की तैनाती एक बड़ी पहल साबित होगी और इससे तीरत यात्रियों को बेहतर स्वास्त सेवा एं मुहया कराने में भी मदद मिलेगी दहरादून से व्यूरो चीफ अभनीश कुपता की रिपोर्ट जी हाँ जैसे की चीशा सिख्या विभाग के अंतरगत अभी चार मेडिकल कॉलेज संचालित हैं तो यहां से जितने भी जो है जो है जो पास हो जाते हैं और जो स्वास्ती विभाग में अगर जिनका बॉंड है तो वो हम उनको स्वास्ती विभाग को जो है दे देते हैं तो जितना भी जो है साल का जो है बॉंड होता है तो महाँ पर वो सिवा करते हैं अभी हमने 267 टू सिश्टी सेवन एंबीबियस डॉक्टर्स जो की श्रीनगर से और दूवन से और हल्दवानी से पास हुए हैं उतिन हुए वो 267 डॉक्टर्स हमने स्वास झाल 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 झाल